पूरे एक साल में लगबग एक लाग करोड रुपे से उपर की चाय पी जाते हैं हम भारती है चाय अमरित है या विश है ये निरने आपको खुद लेना है हम कर रहे हैं आज चाय पर चर्चा तो मैं पांच ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिसके बाद आप खुद डिसीजन लेंगे नमबर एक 2006 में एक जर्मन स्टडी हुई थी चाय में पॉली फिनेल और फ्लेवनेन नाम का एंटी ऑक्सिदेंट पाये जाता है लेकिन जैसे ही उसको हम दूद में डालते हैं तो दूद में पाये जाने वाले कैसीन नाम के प्रोटीन के साथ मिलते ही वो केमिकल कनवार्ट हो जाता है यानि कि केमिकल रेक्शन होता है और वही मुख्य खानान है भारत में एस्डिटी का लीवर के रोगों का और किड्मी के रोगों का दूसरा पॉइंट अगर चाय में दूद और चीनी डालके पिया जाता है तो चीनी में फासफोरस और सलफर पाये जाता है जो पेट के रोगों को 90% बढ़ा देता है और यही से आर्ट्रीस जो हमारी नलियां है हाट की वो सखत हो जाती है इसी के परिणाम सरूप भारत में आई 10 करोड लगबग बीपी के रोगी है और लगबग 1.5 करोड हाट के रोगी है मैंने बहुत बार कुट्य को पिला के देखा नहीं पीता गाए को पिलाया नहीं पीती भैस को पिलाया वो भी नहीं पीती कोई जानवर चाय नहीं पीता पक्षी भी नहीं पीते दूद पीते हैं दही खा लेंगे पानी पी लेंगे चाय नहीं पीता कोई यह मनुष्य मूर है जो पीता रहता है अकेला नहीं पीता हर घर में आने वाले को पिलाता तू भी पी अपनी आतें जलाते हैं पेट जलाते हैं पैसा बरबाद करते हैं स्वास्त खराब होता है चाय पीने वालों को भूख नहीं लगती, जिनको भूख नहीं लगेगी, शरीर मजबूत नहीं होगा, कमजोर होगा, कमजोर होगा, तो बीमारिया, इसलिए मत पीओ, आप चाय छोड़ दो, सारा देश चाय छोड़ दे, सब्तर हजार करोड रुपए देश के बच्चते हैं, तो आप छोड़ दो, कोई भी भारत के महापुरुष ने चाय नहीं पी कभी भी, महात्मा गांदी, सरदार पटेल, सुभाश चंद्रशेकर आजाद, शहीद भगत सिंग, उधम सिंग, किसी ने चाय नहीं पी, आप क्यों पी रहे हो, बंद करो, तो आप बोलो के फिर क्या प आप बोलेंगे, जी दूद पीने से क्या लाव है, दो लाव है, चाय बिकना अगर कम हो जाए, दूद बिकना बढ़ जाए, तो दूद बिकेगा, तो जानवर जादा पालने पड़ेंगे, तो मुनाफ़ा सब किसानों को मिलने लगेगा, और चाय का मुनाफ़ा मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा विदेशी कमपनियों को हमारे देश में जो चाय बिक रही है न वो सबसे ज़्यादा बेचने वाली कमपनी है ब्रुक बॉर्ण एक है लिप्टन एक है टी सिटी एक है आई टी सी यह सब विदेशी कमपनिया है तो ज़्यादा चाय बिकती है तो ज्यादा दूद बिकेगा मुनाफ़ा किसानों को मिलेगा तो क्या अच्छा है गाय का दूद बिके तो दूद पियो चाय बन कर New England Journal of Medicine Study ने भी कहा है कि ज्यादा चाय पीने से fluoride की मातरा बढ़ती है जिससे हडिया कमजोर होती है और भारत में arthritis, osteoarthritis, rheumated arthritis यानि की गठिया के रोग बढ़ते हैं और भारत में इसी वज़े से लोग घुटने का चेंज करा रहे हैं, रीडी की हड़ी का operation करा रहे हैं और जोडों के दर्द की दवाईयां खा रहे हैं नमबर चार, चाय में कैटोचीन नाम का एक और बहु मुले अतत्व anti-accident होता है जो की हमारी immunity के लिए अच्छा होता है लेकिन जैसे ही चाय की पत्ती को आप जानवर से प्राप दूद में डालते हैं तो वो carbon बन जाता है जिसके प्रभाव से pancreas ग्रंथी पर carbon यानि की toxins जमता है, chemical जमता है जिसका प्रभाव क्या है कि भारत में आज 9 करोड़ लोग sugar yoli रोज खा रहे हैं और लगबग 1.5 करोड़ लोग kidney के patient हैं दूद वाली चाय के एक कप में लगबग 1.5-200 कैलरी हो जाती है और जो वेक्ती 3-4 कप रोज चाय पीता है तो सोचो 500-700 कैलरी एक्स्ट्रा ले ली जिसकी वज़े से मोटापा बढ़ता है, कोलोस्ट्रोल बढ़ता है और भारत पूरे विश्व में heart की problem की राइधानी बन कशाय पीनी है या नहीं पीने निरने आपको लेना है और अगर आपको लगता है कि जब हम चाय छोड़ेंगे 2-3 दिन सिर दुखेगा तो दुखेगा लेकिन अगर आप धीट हो जाएंगे और विद्चिम नहीं नहीं पीएगे तो सिर दत अपने आप ऊपकी ठीक हो जाए लीवर फेल ना हो या कोई प्रोस्टेट कैंसर ना हो पुरुशों को और सबसे बड़ी बात मैं आप सब को चोकाने वाली बात बताने लगा हूँ चाए पीने से सेक्स शमता घटती है दूद वाली चाए पीना बंद कर दीजे भारतियों हजारो करोड की दवाईयां खा जाते हो आप बाज में इलाज के नाम पे तो आज ही दूद वाली चाए छोड़के हरवर्टी को अपना लीजिए सौंफ, तुलसी, लॉंग, इलाइची, बिनक्षा इस तरह की चीजों की चाए पीजिए जो की आपके शरीर को फाइदा बचाए और देश का हजारो करोड बचाए आपको अगर लगता है की चाए पीना लोगों के लिए नुकसान दायक है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए हर उस रक्ती तक मुझा दीजे जो चाए पीता है ताकि वो वीडियो देखे, साइंटिफिक रिसर्च देखे फिर वो खुद नरने करे की चाए पीनी है या छोड़नी है तो चंडीगड में जो अभियान शुरू हुआ था अब गुडगाओं, अमरिसर, दिल्ली, जलंधर, जैपुर, पटियाला, संगरूर कई शहरों में हिम्स शुरू हो चुका है हिम्स की ब्रांचिस शुरू हो चुकी है अब हमें सिर्फ आपकी मदद चाहिए भाई राजीव दिख्षित की याद में ये हिम्स शुरू हुआ था भाई राजीव दिख्षित चाहते थे पूरे विशु में आईरुवेद का डंका बचे आईरुवेद की वजह से भारत विशु को रवने हमें आपकी मदद चाहिए हर किड़नी पेशेंट लीवर फेल के पेशेंट और कैंसर के पेशेंट तक इस वीडियो को पचाहिए और भारत को भी शुरू रवनाने में हमारी मदद कीचिए धन्यवाद जैहिंट